नई दिल्ली से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल यहाँ सिर्फ 10 दिन के अंदर एमआरपी रेट पर 100 करोड़ रुपए से अधिक की शराब की बिक्री हुई है, जबकि दिल्ली में सिर्फ कुछ ही जगहों पर शराब की दुकानें खुली हुई हैं। आबकारी विभाग ने कहा कि विशेष कोरोना शुल्क के रूप में लगभग पैंसठ करोड़ रुपए की कमाई की गई है। लगभग इतने ही करोड़ की आमदनी उत्पाद शुल्क से भी हुई है। खबरों के अनुसार आबकारी विभाग ने 4 मई के बाद से लगभग 101 करोड़ रुपए की शराब की कुल बिक्री दर्ज की है। वहीं साल 2019 में आबकारी विभाग ने 860 विषम दुकानों और 800 विषम बार, पब और क्लबों के माध्यम से हर दिन 20 से 22 करोड़ रुपए की शराब बेची थी। तब आबकारी विभाग प्रतिदिन औसतन 15 करोड़ रुपए की कमाई करता था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली में शराब सबसे पहले 4 मई को बिकना शुरू हुई थी। साथ ही दिल्ली सरकार हर शराब पर 70% अतिरिक्त कोरोना टैक्स लगा रही थी। जानकारी के अनुसार इस समय दिल्ली 160 दुकानों में विदेशी और देशी शराब की बिक्री हो रही है। 4 मई को ही करीब 5.2 करोड़ रुपए की शराब की बिक्री हुई। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.